हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों ctet December 2024 का नोटिफिकेशन थोड़ा सा लेट होने वाला है और कितना लेट हो सकता है वो मैं आपको अभी इसी वीडियो में जानकारी दे देता हूं। उसके अलावा उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आपके फॉर्म किस दिन से भरने स्टार्ट हो रहे हैं, एग्जाम डेट आपकी क्या रहेगी, सिलेबस में कोई चेंज होगा या नहीं होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका क्या होने वाला है, पासिंग मार्क्स आपके क्या रहेंगे, कोई चेंजेस है या नहीं है। उसके अलावा आपका पेपर आपका ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा, निगेटिव मार्किंग रहेगी या नहीं रहेगी। उसके अलावा भी न्यू चेंजेस जो भी हैं वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो ध्यानपूर्वक इस वीडियो को समझते रहें, देखते रहें। CTET की तैयारी कैसे करनी है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगा, तो बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझ लीजिए। बहुत ही यूजफुल वीडियो होने वाला है आपके लिए, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त जानकारी है, बहुत अच्छी जानकारी आपको मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं भाई, बहुत सारे स्टूडेंट नए होंगे, क्योंकि पुराने वाले स्टूडेंट्स को तो पता है, लेकिन बहुत ज़्यादा स्टूडेंट जो है इस वीडियो को नए देख रहे होंगे। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि CTET की नई क्लासेस हमने अभी स्टार्ट की है, जो कि आपका फ्रेश बैच है, एकदम अभी से तैयारी आप स्टार्ट कर सकते हैं। जो शाम को डेली लाइव क्लास चलती है उसमें आपको कंप्लीट तैयारी CTET की यहीं पर मिल जाएगी। सारे सब्जेक्ट की टोटल पूरा का पूरा complete course, theory plus PYQs plus सब चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएगी और आपकी तैयारी एकदम बेहतरीन हो जाएगी, और जिससे कि आपका CTET फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक होगा। तो अगर आप चाहते हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में CTET को क्रैक करना और बेहतरीन तैयारी चाहते हैं फ्री में, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, चैनल के साथ में जुड़ जाओ। अभी बेहतरीन क्लासेस चल रही हैं, जबरदस्त फ्रेश बैच है, अभी स्टार्ट हुआ है, तो अभी से आप तैयारी करेंगे तो बेहतरीन तैयारी आपकी बेसिक लेवल से एडवांस तक की हो जाएगी। तो सब्सक्रिप्शन के कोई पैसे नहीं लगते, फ्री है। सारी क्लासेस यूट्यूब पे इसी चैनल पे होंगी। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जल्दी तुरंत दबा लीजिए, इससे बेस्ट कंटेंट आपको नहीं मिलेगा। इन क्लासेस में हम क्या-क्या करने वाले हैं, तो अगर मैं बताऊं, इन क्लासेस में पहले हम थ्योरी कर रहे हैं सिलेबस के हिसाब से, हर टॉपिक वाइज हर सब्जेक्ट का, जितने भी आपके सब्जेक्ट है, चाहे सीडीपी हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, एसएसटी, साइंस, मैथ, जो भी है। इस बार मैथ भी आपका जीरो लेवल से मैं कराने वाला हूं, बिल्कुल एक एक बिल्कुल प्लस माइनस सिखा के, मतलब बिल्कुल बच्चों की तरह सिखा के, बेस से, क्योंकि मुझे पता है CTET वाले बच्चों का मैथ काफी कमजोर रहता है, तो बिल्कुल बेसिक लेवल से स्टार्ट करके एडवांस तक लेके जाएंगे। तो सारे सब्जेक्ट का पहले तो मैं आपको कंटेंट प्रोवाइड कराऊंगा, जिसमें आपको ऑल ओवर समझाने वाली चीजें होंगी, मतलब आपको थ्योरी जिसको आप कह सकते हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे आपका यहाँ पर कंप्लीट वाला। उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिस सेट कराऊंगा, प्रैक्टिस सेट के बाद होगी आपकी टेस्ट सीरीज और previous year question paper. Previous year question paper 2011 से 24 तक के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मैं आपको यहाँ पर सॉल्व करवाऊंगा, ट्रिक के माध्यम से, टैगवर्ड्स के माध्यम से, कॉन्सेप्ट के माध्यम से, सारा एनालिसिस करके, जिससे आपकी बेहतरीन इतनी वो हो जाएगी ना कि प्रैक्टिस, कि आप बिल्कुल 10 सेकंड में प्रश्न को सॉल्व करोगे, इतनी जबरदस्त तैयारी आपकी हो जाएगी। तो ये सारी चीजें जब आपकी तैयारी होंगी मिल करके सब कुछ, जब मैं आपको यहाँ पर कराऊंगा कंप्लीट सारी चीजें, तो आपकी बुनियाद इतनी बेहतरीन हो जाएगी ना कि आपको CTET में कोई नहीं हरा सकता। इसीलिए जल्दी तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं, अभी से लेके चलोगे तो बुनियाद बनेगी, फिर रिवीजन होगा, रिवीजन के बाद प्रैक्टिस होगी, तो आप इतने तगड़े, इतने माहिर बन जाएंगे CTET में कि आपको कोई नहीं हरा सकता।
सौ परसेंट नहीं, दो सौ परसेंट नहीं, एक हज़ार परसेंट लिख के ले लो मेरे से। अगर आपने ये रेगुलर क्लासेस कर दी तो CTET में आप फेल नहीं हो सकते। अभी पिछले वाले CTET में हमारे उनचास हज़ार स्टूडेंट पास हुए हैं, उनचास हज़ार स्टूडेंट पास हुए हैं। उनमें बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे जो चार-चार सालों से फेल हो रहे थे, चार-चार सालों से पास नहीं हो रहे थे, लेकिन फिर उनको हमारे चैनल के बारे में पता चला, किसी ने बताया या यूट्यूब पे उनको मिल गया कहीं से, देखते-देखते सामने आ जाता है, तब वो आप आए हमारे चैनल पर। फिर मैंने उन्हों, उनको गाइड किया, रेगुलर उन्होंने क्लासेस की, सारी चीज़ें मैंने उसको बताई, नोट्स प्रोवाइड किए। आज उनका CTET पास हो गया, ये दो महीने के अंदर उनका CTET पास हुआ। तो जो लोग चार सालों से पास नहीं कर पा रहे थे उनका CTET मैंने पास करा दिया, तो आप तो फिर भी बहुत बेहतर हो। आपका भी अगर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनका कई सालों से CTET नहीं निकल रहा, तो इसी बार जो है चैनल को ज्वाइन कर लो, मैं लिख के दे सकता हूँ, अगर रेगुलर आपने क्लास कर ली तो CTET आपका निकलवा दूंगा, पहली अटेम्प्ट में निकलवा दूंगा, अभी आपका CTET निकल जाएगा, ये गारंटी है। क्योंकि मतलब मैं जो आपको कंटेंट प्रोवाइड कराता हूँ ना, पेड क्लासेस में भी आपको इतना ज़बरदस्त कंटेंट नहीं मिलेगा। दस हज़ार का पेड कोर्स आपको फ्री में दे रहा हूँ, यूँ समझ लो। इतनी बेस्ट क्लासेस देता हूँ, इतनी बेहतरीन कि आप दो दिन ज्वाइन करके देख लो। अगर आपको डाउट हो तो आप जो है आज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और दो दिन के लिए कर लो, बस दो दिन क्लासेस कर लो, उसके बाद में अगर अच्छा ना लगे तो चैनल को छोड़ के चला जाना, ये मैं आपको कह सकता हूँ। दो दिन तो बहुत ज़्यादा नहीं है आपके, दो दिन क्लासेस करके देख लो आप, आपको खुद पता चल जाएगा किस लेवल की तैयारी होती है। तो अगर चाहते हैं आप कि आपकी तैयारी एकदम बेहतरीन लेवल की हो जाए और फर्स्ट अटेम्प्ट में CTET क्रैक हो जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके और क्लासेस रेगुलरली ज्वाइन कर लो, ठीक है। चलिए फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं और मैं आपको सारी जानकारी देता हूँ। बाकी क्लासेस देखने के लिए आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं CTET by Shadab Alam. Shadab Alam मेरा नाम है, तो लिखेंगे आप CTET बाय शादाब आलम तो आपको मेरी सारी क्लासेस मिल जाएंगी। ये सीडीबी की प्लेलिस्ट है, उसके नीचे एसएसटी की प्लेलिस्ट है और यहाँ पे भी देख सकते हैं ये मैथ की प्लेलिस्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे तो जितनी नई क्लासेस होंगी वो सब आपके सामने आती रहेंगी। क्या सर्च करेंगे, CTET बाय शादाब आलम। उसके अलावा ये हमारा ऐप है SA teacher academy, play store पे आपको मिल जाएगा। यहाँ से जाके आप नोट्स ले सकते हैं जो मैंने अभी आपको बताया है। ये नोट्स आपके इतने ज़बरदस्त हैं कि इसके बाहर आपको एक शब्द भी अलग से किताब से नहीं पढ़ना पड़ेगा, कोई किताब नहीं खरीदनी आपको, सिर्फ इसी के अंदर से सारे कंप्लीट नोट्स आ जाते हैं आपके, मतलब पूरा पेपर इसके अंदर से ही आता है आपका, पूरा सिलेबस है। मैंने चार बार CTET इसी से क्रैक किया है, इन्हीं नोट्स से पढ़ पढ़ के सारा आ जाता है पेपर। इस ये मेरे खुद के बनाए हुए नोट्स हैं, तो इसके अंदर से आपका आ जाएगा, आप जाके नोट्स ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अब मैं आपको सारी जानकारी दे देता हूँ, क्योंकि ये चीज़ें बताना आप लोगों के लिए ज़रूरी इसलिए था क्योंकि बहुत सारे नए स्टूडेंट हैं, उन सबको पता नहीं चलता है ना, तो आप फिर भटकते रहते हैं, आपको पता नहीं चलता तैयारी कहाँ से करें, कहाँ जाएँ, कहाँ ना जाएँ। इसलिए ये बताना ज़रूरी होता है ताकि आपको एक अच्छा और सही प्लेटफॉर्म मिल सके। चलिए अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ सारी जानकारी क्या है। देखो, पहले मैंने आपको बताया था कि 15 सितंबर तक आपका जो है नोटिफिकेशन जारी हो सक हो सकता है या हो जाएगा, लेकिन अभी मैं आपसे कह रहा हूँ कि थोड़ा सा लेट होगा।
उसका कारण कई सारे हैं, फिलहाल यहाँ पे बहुत लंबे चौड़े कारणों की बात नहीं करेंगे हम, क्योंकि फिर वीडियो बहुत एक्स्ट्रा हो जाएगी और आपको वो जानने की इतनी ज़रूरत भी नहीं है। अगर मैं बात करूँ नोटिफिकेशन की, तो अभी आपका जो है 20 सितंबर से लेकर के और 30 सितंबर के बीच में आपका नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है। 20 से 30 के बीच में आपका नोटिफिकेशन जारी होगा। एग्जाम डेट जो रहेगा वो आपका दिसंबर ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं है। दिसंबर मिड के बाद में होगा, दिसंबर 2024 में ही होगा, लेकिन आधे दिसंबर के बाद आपका CTET का एग्जाम होगा, ठीक है। तो अब अपना लगा लेना कितनी तैयारी का आपका समय है आपके पास में, लगभग साढ़े तीन महीने का समय मान के चलो, साढ़े तीन भी नहीं तीन मान के चलो, तीन महीने का समय है, जो कि बहुत ही कम समय है, मतलब बहुत ज़्यादा लंबा समय नहीं है। तीन महीने तो आपको लगते ही है तैयारी में, तो अपना आज से ही तैयारी में लग जाओ भाई। सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में जैसा चेंज है जिस प्रकार का, वो आपको दिखेगा नहीं, वो सिर्फ मैं महसूस कर सकता हूँ, क्योंकि उन्होंने बाहरी ढांचे में कोई चेंज नहीं करा। अगर कहेंगे तो हाँ, मैं नो भी कह सकता हूँ और यस भी कह सकता हूँ, क्योंकि अगर बात करेंगे तो उनके बाहरी ढांचे में तो कोई प्रारूप में आपको अंतर नहीं दिखेगा, लेकिन एक्चुअल में जब एग्जाम पेपर उठा के देख रहे हो आप प्रीवियस पेपर, इस साल का जो पेपर हुआ है इसलिए इससे पिछले वाला, तो उसमें बहुत ज़्यादा चेंज है, उसमें बहुत नए नए टॉपिक्स आ रहे हैं, नए सिलेबस आ रहा है। कहाँ से आ रहा है वो मैंने ढूंढ निकाला है, वो मैं आपको क्लासेस में प्रोवाइड करा दूंगा, उसकी चिंता आप मत करो। बल्कि मैंने आपको बहुत सारी क्लासेस करा भी दी हैं, तो उनमें आपको दिख ही रहा होगा कुछ नया है ना, तो वो चीज़ें वो आप मेरे पे छोड़ दो, वो मैं करा दूंगा। एलिजिबिलिटी की बात रही तो एलिजिबिलिटी सिंपल सी होती है भाई। अगर आप अ, देना चाह मतलब आप जब एलिजिबिलिटी की बात करें, अगर आप सेकंड पेपर देना चाहते हैं तो आपका बीएड पास होना चाहिए, और फर्स्ट पेपर देना चाहते हैं तो डीएलएड पास होना चाहिए। डीएलएड वाले फर्स्ट और सेकंड दोनों दे सकते हैं, बीएड वाले केवल सेकंड दे सकते हैं। तो यही आपकी है, बस आपका बीएड डीएलएड यानी कि कोई भी टीचिंग कोर्स आपके पास में होना चाहिए, उसके अलावा कोई अदर एलिजिबिलिटी आपसे कोई नहीं मांगता, ठीक है। बस इतना ही है एलिजिबिलिटी में। तो इसमें क्या है कि आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए आपके बीएड में या डीएलएड में, फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और जो ओबीसी एससी एसटी है उनको थोड़ी सी छूट मिल जाती है, फोर्टी फाइव परसेंट तक उनका काम चल जाता है। पासिंग मार्क्स की बात करें तो जनरल वाले को जो पासिंग मार्क्स होते हैं वो नब्बे है डेढ़ सौ में से, और जो ओबीसी या अदर्स जितने भी अदर्स वाले रहेंगे उनके बयासी नंबर होते हैं पासिंग मार्क्स, ठीक है। उसके अलावा बात करें निगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, तो नहीं होगी, कोई निगेटिव मार्किंग आपकी CTET में नहीं होने वाली। पेपर आपका ऑफलाइन रहेगा, यानी कि ओएमआर शीट पे रहेगा आपका, ठीक है, ओएमआर शीट भरने वाला आपका पेपर रहेगा। प्रिपरेशन की बात करें तो प्रिपरेशन के लिए मैंने आपको बताया, देखो सबसे पहले तो आप क्लासेस ज्वाइन करो, जितनी भी क्लासेस चल रही हैं। क्लासेस का टाइम टेबल अगर मैं आपको बताऊं तो आज तो संडे है तो आज तो एक ही क्लास है, लेकिन डेली क्लास जो होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। फाइव पी एम होती है आपकी सबसे पहले, फिर आपकी सिक्स पी एम होती है क्लास, फिर सेवन पी एम होती है, और सी डी पी क्लास आपको रात को नौ बजे होती है। तो ये लाइव क्लासेस का टाइम टेबल है, इस समय पे आप लाइव क्लास जुड़ सकते हैं और डेली भाई क्लास में जुड़ जाओ। जो भी नए स्टूडेंट हो, पुराने स्टूडेंट हो, क्लास में रेगुलर आना स्टार्ट कर दो। रेगुलर रहो, रहोगे तभी आपका CTET निकलेगा, तभी आपकी जो है मतलब वो बढ़ेगा, आपकी सोच डेवलप होगी, CTET को लेकर के तैयारी आपकी बेहतरीन हो पाएगी। तब जब तक क्लास नहीं करोगे तब तक कैसे हो जाएगा। प्लस में दूसरी चीज़ ये है कि नोट्स जो मैंने आपको बताया है, ऐप से जाके नोट्स ले लो और नोट्स पढ़ना स्टार्ट कर दो। इनका कोई तोड़ नहीं है भाई, इन नोट्स का इस दुनिया में कोई तोड़ नहीं है, इस दुनिया में कोई तोड़ नहीं है, क्योंकि ये कम से कम 35 से 40 किताबों से बताए बनाए हुए नोट्स हैं। 35 से 40 किताबों से इकट्ठा करके कंटेंट तब नोट्स बनाए हैं। इससे बेहतर आपकी कोई चीज़ नहीं है, कोई किताब भी इससे बेहतर आपको नहीं मिल पाएगी, क्योंकि अगर आप 35-40 किताबें खरीदोगे तो कम से कम 15,000 रुपये की मिलेंगी, और नोट्स तो आपके हंड्रेड्स में ही है, हज़ार नहीं, 100, 200, 400, 500। मतलब मैं आपको क्लियर यहाँ नहीं बताऊंगा क्योंकि आप ऐप पे जाके खुद से देख लेना नोट्स आपके, ठीक है, वहाँ पे मिल जाएंगे आपको। तो बस आप ये स्टार्ट करो और अपनी तैयारी स्टार्ट करो। बाकी जानकारी मैंने आपको दे दी है। चैनल के साथ में जुड़ जाओ अगर आप नए हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो ताकि आपको सारा कंटेंट मिल सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।